नमस्कार दोस्तों, मैं harikesh yadav और आप देख रहे हैं alert india. अभी मैं परसिया में हूँ और मेरे साथ अजय कुमार गौड़ जी हैं। मैं इन्हीं के घर एक कार्यक्रम में उपस्थित हुआ हूँ। हर समाज की अपनी अपनी एक संस्कृति होती है, एक सभ्यता होती है। पुरानी संस्कृति को आज भी लोग जिंदा करने के लिए तमाम तरह से उस चीज़ को आगे लाने का काम करते हैं, जो पूर्वज हैं, जिन जो पुरानी सभ्यताओं में विश्वास रखते हैं। मेरे साथ आज इन गोंडवाना समाज को मार्गदर्शन के करने के लिए उपस्थित हैं, बड़ी दूर से चल के आए हैं। मैं इनका ही रुख कर लेता हूं। क्या नाम है सर आपका?
हमारा नाम है शिवशंकर ध्रुवा। मैं प्रयागराज से चलकर आया हूँ।
आज जिस स्थान पर हम लोग बैठे हैं, जि, जिसको आप संपन्न करा रहे हैं, जो मार्गदर्शन करने आप आए हैं, उसका क्या मतलब है? आप अपने समाज के लोगों को इसके बारे में विस्तृत जानकारी दें।
या हमारा जो आज इनके यहाँ जो कार्यक्रम है, या हमारा पेनकरण का कार्यक्रम है, जिसे अंतिम संस्कार कहा जाता है। अंतिम संस्कार का मतलब होता है कि हम लोगों में मुख्य तीन संस्कार होते हैं। उन तीन संस्कारों के अंदर कई छोटे छोटे संस्कार होते हैं, लेकिन मुख्यतः इस धरती पे इस जीव में तीन संस्कार मुख्य पाए जाते हैं। जैसे पहला जन्म संस्कार होता है, दूसरा विवाह संस्कार होता है, तीसरा मृत्यु संस्कार होता है, जिसे हम अपनी गोंडी भाषा में कुंडा, मंडा और मुंडा कहते हैं। कुंडा का मतलब जन्म लेना, मंडा का मतलब सृजन करना और मुंडा का मतलब नष्ट होना, यानी क्षरण हो जाना। यही दुनिया का सत्य है, इसके अलावा दुनिया में कोई सत्य नहीं है। तो यह हमारी एक गोंडियन कल्चर, गोंडियन संस्कृति है, जो विश्व की सर्वोपरि संस्कृतियों में महान संस्कृति मानी जाती है, वैज्ञानिकता पूर्ण मानी जाती है, सत्य पे आधारित मानी जाती है। हम अपने पुरखों को सम्मानपूर्वक दफन करते हैं दक्षिण की तरफ सिर करके, लेकिन अन्य संस्कृतियों में अपने अपने उनके अलग तरीके होते हैं। तो यह संस्कृति जो होती है एक समाज की पहचान के लिए होती है, लेकिन हमारी यह जो गोंडियन कल्चर है, जो संस्कृति है, जो रीति रिवाज है, जो रूढ़ी परंपरा है, हमारा यह अलिखित है।
मैं सीधे सीधे मेन बुद्धि बिंदुओं पर बात करना चाहूँगा। जो आपकी संस्कृति है, जिसको आप जिंदा रखने का प्रयास कर रहे हैं और अपने समाज के, गोंडवाना समाज के लोगों को उसके प्रति जागृत कर, करना चाहते हैं, तो उनमें से वो उन मुख्य चीज़ों को बताएं जो लोगों को जाननी चाहिए, सीखनी चाहिए और उसको आगे कायम रखनी चाहिए।
मुख्य यह है, हमारी मुख्य संस्कृति है कि जो हमारी रूढ़ी परंपरा है, यानी जो हमारे पुरखे सदियों से करते चले आ रहे हैं, प्रकृति पे आधारित। जैसे इस धरती के जितने भी जीव हैं उन सब अपने अपने कल्चर, अपने अपने संस्कृति से जीते खाते हैं। तो उसी प्रकार से प्रकृति पर आधारित हमारा जीवन होना चाहिए। प्रकृति पे हमें किसी प्रकार का लालच और लोभ नहीं होना चाहिए। हर धरती पे हर लोगों को जीवन सम्मान से जीने का अधिकार होना चाहिए। यही प्रकृति का नियम है। प्रकृति में कोई भेदभाव नहीं होता है, उसी प्रकार से हमारे संस्कृति में कोई भेदभाव नहीं होता। हम प्रकृति सम्मत नियमों का पालन करते हैं, यही हमारी रूढ़ी परंपरा है।
अभी मैं गोंडवाना समाज के लोगों के बीच बैठा हूँ और ये लोग मुख्य रूप से अपने भगवान के रूप में सूर्य नारायण देवता को मानते हैं। सत्य है ये बात?
हाँ, सत्य है। प्रकृति के सारे जीवों को मानते हैं, प्रकृति के सारे पेड़ पौधों को मानते हैं, प्रकृति के सारे जो भी सबका हम सम्मान करते हैं समय समय पर, यह हमारा नियम है।
और ये इनकी जो पुरानी संस्कृत है उसको ये आगे लेकर जाना चाहते हैं या उसको ज़िंदा रखना चाहते हैं? हर आ, समाज की एक अपनी संस्कृत होती है। गोंडवाना समाज की जो संस्कृत है, इनके सर पे आप पीला पगड़ी देखते होंगे। जितने भी गोड़ समाज के लोग मिलते होंगे, चाहे उनके घर कोई फंक्शन हो या किसी कार्यक्रम में वो आपको दिखाई देंगे तो लगभग पीली पगड़ी के साथ दिखाई देंगे। मैं लास्ट में आपसे एक सवाल करना चाहूँगा कि अपने समाज के लिए आप किस तरह का संदेश देना चाहेंगे?
हमें अपने समाज को यही संदेश देना चाहते हैं कि कुछ क्षेत्रों में हमारे समाज के लोग अपने मूल संस्कृति से भटक गए हैं। मूल संस्कृति से भटक जाने के कारण एक तो यह सबसे बड़ी दिक्कतें आ रही कि हमारे साथ भेदभाव होता है, छुआछूत, तमाम ऊंच नीच, बोलचाल, उठन बैठन, तमाम तरह की विसंगतियाँ बढ़ जाती हैं। और दूसरे हमारे मानसिक शोषण होता है, आर्थिक शोषण होता है, शारीरिक शोषण होता है, शैक्षणिक शोषण होता है। फिर भी हमारे लोग समझ नहीं पाते हैं। और हमारी मूल पहचान सब मुख्य जो है, हमारी मूल पहचान मिट रही है।
इसका उपाय क्या है, संदेश क्या देना चाहिए, क्या करना चाहिए आपके समाज के लोगों को?
हमारे समाज के लोगों को सर्वप्रथम यह क्रांति करना चाहिए कि अपने संस्कृति को बचाने की। इस देश में जितने भी आक्रांता आए वो हमारे धन दौलत को नहीं लूटा, उन्होंने अपनी संस्कृतियों को हमारे ऊपर थोपने का प्रयास किया। सांस्कृतिक युद्ध बहुत दिनों तक चला, राजसत्ता का युद्ध कुछ दिन चला, लेकिन संस्कृतियों का युद्ध बहुत दिनों तक चला और आज तक चलता चला आ रहा है। तो उसी प्रकार से हमारे लोगों को भी युद्ध स्तर पर अपने संस्कृति को आगे बढ़ाना चाहिए।
अच्छा, मैं एक चीज़ नोट किया हूँ कि अदर जो कास्ट के लोग हैं जो हिंदू हिंदू रीति रिवाज से अपना ये का, कार्यक्रम करते हैं, तो आप लोगों का इन लोगों से अलग नियम है क्या?
जी, जो हिंदू रीति रिवाज से करते हैं वह उनका अलग नियम है, हमारा अलग नियम है। हम हिंदू नहीं हैं, ना हम मुस्लिम हैं, ना हम ईसाई हैं, ना सिख हैं, ना जैन हैं, ना फारसी हैं, ना बौद्ध हैं। हम यहाँ के मूल निवासी आदिवासी कल्चरल लोग हैं और वह कल्चरल लोग हैं जो रूढ़ी परंपरा को मानते हैं। रूढ़ी परंपरा का मतलब जो हमारे पुरखे सदियों से करते चले आए, उस परंपरा को हम पालन करते हैं। इसलिए हमारे इस संस्कृति का, हमारे इस परंपरा का कोई ग्रंथ लिखा नहीं गया और सत्य का इस धरती पे कोई ग्रंथ नहीं होता।
आपकी बात सुनकर मुझे ये क्लियरिटी दिख रही है कि आप ये बोलना चाहते हैं कि आप इस देश के नागरिक हैं, आप इस जो पूर्वज थे हमारे उससे आप जुड़े हैं, लेकिन ये जो हिंदू रीति रिवाज और और भी चीज़ें हैं ये बाद में ये बनाई गई हैं।
ये बात का है बनाई गए। ये सारे धर्म हमारे इस संस्कृतियों के बाद बनाए गए हैं। यह हमारी संस्कृति विश्व की सबसे प्राचीन और सबसे पुरातन काल की संस्कृति है और जिस पे आज भी पूरे विश्व के वैज्ञानिक निरंतर शोध करते रहते हैं कि इनकी संस्कृतियों में ऐसा क्या है कि जो खुशहाल रहते थे। आज भी आदिवासी क्षेत्रों में अगर सरकार सरकार की, सरकारी तंत्र का अगर दखलंदाजी न हो तो आदिवासी हर समय खुशहाल रहता है। सरकारी तंत्रों के दखलंदाजी की वजह से हमारे लोग परेशान आज हैं।
चलिए, जिनके क्या मैं कार्यक्रम में उपस्थित हूँ इनका रुख कर लेता हूँ। क्या नाम है आपका?
अजय कुमार गौड़, ग्राम परसिया जयरामगिरी।
अजय कुमार जी, जो आपके यहाँ कार्यक्रम चल रहा है ये बिल्कुल अलग हटके है, क्या अपने समाज के लोगों को बोलना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, ये अलग व्यवस्था नहीं है, ये हमारी मूल परंपरा रही है। अंतर ये है कि कुछ दिनों से हमारा समाज इससे छूट गया था। मैं उसी परंपरा संस्कृति को जीवित करने के लिए, पुनर्स्थापित करने के लिए अपनी गोंडी परंपरा के अनुसार अपने पिता का यह पेनकरण संस्कार करा रहा हूँ।
चलिए, अब लास्ट में मैं आपसे रूबरू हो लेता हूँ। ये राहुल कुमार गौड़ जी हैं, समाज सेवी हैं और अपने समाज के लिए समय समय पर लड़ाइयाँ भी लड़ने का काम करते हैं। अ, क्या बोलना चाहेंगे आज के कार्यक्रम को लेकर?
मैं राहुल गौड़ जिला मंत्री मऊ से हूँ और हर समय हम समाज को घूम घूम कर यही कर कहना चाहता हूँ कि जो अपनी कल्चर है वही कल्चर अपनाएँ, ताकि दूसरे को कहने पर भटकाने पर दूसरे जगह न जाएँ। अपनी संस्था को, अपने भूमि को, अपने प्रकृति को पूजे, अपने बूढ़ा देव फाड़ा पहनता ना सबको हम पूजे, अपने घर के देवी देवताओं को पूजे, ताकि बाहरी को न पूजे। जिस कारण से हम लोग के आज छोड़ने से यह है कि सर्टिफिकेट में हम लोग को बांधा आ गया है, तो सर्टिफिकेट बनेगा कैसे जब हम अपने धर, धर्म को, कल्चर को मांगे थे कि अपने कल्चर को और धर्म को अपनाइए। तब से मैं तीन साल से अपने घर पर पूजा करवाता हूँ अपने कल्चर से और अपने भूमि पर पूजा करवाता हूँ और सबको जगाने का काम करता हूँ कि आप लोग गोंडी धर्म से रहिए। गोंड है तो साक्ष्य किसी का मत लीजिए और अपना गोंड धर्म से कार्यक्रम करिए, अपने घर पर अपने गोंडी धर्म से मतलब शादी विवाह करिए।
चलिए, ये गोंडवाना समाज के लोग हैं और ये अपनी पुरानी रीति रिवाज के हिसाब से आज ये इस कार्यक्रम को संपन्न करेंगे लोग। और ये सभी जितने भी आपको चेहरे दिखाई दे रहे हैं ये गोंडवाना समाज के लोग हैं। मैं अगले किसी वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।